तो welcome, स्वागत है आप सभी का Study Circle में। और हम भारतीय संसद पर आधारित प्रश्नों का सातवां सेट लेकर आए हैं और बात कर रहे हैं सबसे पहले सवाल की। तो पहला सवाल है कि संसद के अधिकारियों में सम्मिलित हैं, चार कथन दिए गए हैं, उसके बाद कूट दिए गए हैं, हमको कूट से सही उत्तर का चुनाव करना है। पहला है अध्यक्ष लोकसभा, दूसरा उपाध्यक्ष लोकसभा, तीसरा महासचिव लोकसभा और चौथा अध्यक्ष राज्यसभा। अब हमको नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव करना है। चार विकल्प हैं ए बी सी डी। तो बताना है कि संसद के अधिकारियों में कौन-कौन शामिल हैं। तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा क्योंकि सभी चारों इसमें शामिल हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर दो की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर दो है कि संसद या विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह सदन को बिना सूचित किए हुए अनुपस्थित रहता है। कितने दिन? साठ दिन, नब्बे दिन, एक सौ बीस दिन या फिर एक सौ पचास दिन। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए, साठ दिन, अनुच्छेद एक सौ एक चार के तहत। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर तीन की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर तीन है कि सबसे पहले किस सांसद या विधायक को इस आधार पर सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वह सदन की अनुमति के बिना उसकी साठ लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहा। विकल्प है राज्यसभा का, लोकसभा का, पंजाब विधानसभा का, डी विकल्प राजस्थान विधानसभा का। तो सही विकल्प है यहाँ पे ए, राज्यसभा का। हुआ क्या था कि नवंबर 2000 में, यानी कि सन 2000 में पंजाब से एक निर्दलीय राज्यसभा सांसद थे जिनका नाम बरजिंदर सिंह हमदर्द जिनका नाम था, उनको राज्यसभा के सांसद से इस आधार पर नियोग्यता अयोग्य घोषित कर दिया गया था कि वो सदन की अनुमति लिए ही नहीं थे और लगातार साठ बैठकों में वो अनुपस्थित रहे थे। तो ये मामला पंजाब राज्य से संबंधित है और ये राज्यसभा का मामला है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर चार की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर चार है, तो क्वेश्चन नंबर चार है कि निम्न में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकारों तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है। विकल्प है अनुच्छेद 104, अनुच्छेद 105, अनुच्छेद बयासी, अनुच्छेद 117। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, अनुच्छेद 105। ये क्या करता है? अनुच्छेद 105 के तहत संसद के सदन की तथा उनके सदस्यों की शक्तियों, विशेषाधिकारों और उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है अनुच्छेद 105। क्वेश्चन नंबर पाँच की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर पाँच है कि किसी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव उठाया जा सकता है, कब ऐसा होता है? विकल्प दिए गए हैं, चार विकल्प हैं ए बी सी डी।
इनमें सही विकल्प हो जाएगा सी, किसी मामले के तथ्यों को रोकता है या तथ्यों का बिगड़ा हुआ वर्णन देता है, तब संसदीय नियम एवं प्रक्रिया के तहत किसी भी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव उठाया जा सकता है, है ना। क्वेश्चन नंबर छः की बात कर लें। क्वेश्चन नंबर छः है कि निम्न में से किनको लोकसभा और राज्यसभा दोनों के निर्वाचनों में मतदान का अधिकार है। चार विकल्प हैं, इनमें सही विकल्प डी हो जाएगा, राज्य विधानमंडल के निम्न सदन के निर्वाचित सदस्यों को। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सात की। तो क्वेश्चन नंबर सात है कि निम्न कथनों में से कौन सही है। चार कथन है और इसमें सही विकल्प सी हो जाएगा कि किसी भी मनोनीत सदस्य के मंत्री पद की नियुक्ति पर संबंध संवैधानिक वर्जना नहीं है। तो इसका सही विकल्प, सही जवाब सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर आठ में संघीय संसद राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। फिर चार कथन दिए गए हैं, जिसे पहला कथन है कि अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु, दूसरा संबंधित राज्यों की सहमति से, तीसरा राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू रहने की अवस्था में, और चौथा है कि राष्ट्रीय हित में जब राज्यसभा दो तिहाई बहुमत से इस हेतु प्रस्ताव पारित करे। अब हमको बताना है इनमें से सही उत्तर कौन-कौन से हैं। चार विकल्प दिए गए हैं ए बी सी डी। तो यहाँ पे जो विकल्प डी है वो सही होगा, सभी चारों कथन सही है कि राज्य सूची के विषय पर संसद कानून बना सकती है ऐसी अवस्थाओं में। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर नौ की बात कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नौ में है कि भारतीय संसद राज्य सूची के विषयों पर विधायन नहीं कर सकती जब तक। यहाँ भी चार कथन दिए गए हैं, जिसे पहला कथन है कि भारत का राष्ट्रपति उसे ऐसा करने का निर्देश न दे। दूसरा, राज्यसभा प्रस्ताव पारित करे कि ऐसा करना राष्ट्रीय हित में आवश्यक है। और तीसरा है कि विधानसभा का अध्यक्ष यह प्रमाणित करे कि ऐसा विधायन आवश्यक है। और डी यानी कि चौथा जो है वो है कि राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो। अब हमको इन कथनों पर विचार करते हुए इन कूटों की सहायता से सही उत्तर का चयन करना और बताना कि इनमें से कौन-कौन सही है। तो यहाँ पे विकल्प डी सही हो जाएगा, दो और चार सही है, यानी कि दो और चार की अवस्था में होने पर ही जो भारतीय संसद है वो राज्यों की राज्य सूची के विषयों पर नियम बना सकती है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर दस की बात कर ले तो क्वेश्चन नंबर दस है कि संविधान की विषय सूचियों में दिए गए विषयों के अतिरिक्त विषयों पर कौन कानून बना सकता है।
सर्वोच्च न्यायालय, संसद, राज्य विधानमंडल या फिर क्षेत्रीय परिषद। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा बी, संसद। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैं जो भी सवाल दे रहा हूँ ये आपके तैयारी को चेक करने का एक तरीका है। बिल्कुल इसी प्रश्न के इसी इसी प्रकार के सवाल हैं, ये कहीं भी ज़रूरी नहीं है, बाकी ऐसे आ सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं अब हम। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि जो अध्यक्ष होते हैं, अध्यक्ष सदन के किसी भी सदस्य को बोलने से रोक सकता है और अन्य किसी सदन को बोलने दे सकता है, यह घटना क्या कहलाती है? मर्यादा, पक्षत्याग, पक्ष त्याग, अंतर्प्रदन या फिर बैठ जाना। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी, एल्डिंग द फ्लोर, यानी कि बैठ जाना। अब थोड़ी सी इसका हम आपको बता दें कि जो मर्यादा होता है इसमें क्या होता है कि विनम्र और स्वीकार व्यवहार बनाए रखना जो हर किसी को पसंद आए। और पक्ष त्याग यानी क्रॉसिंग द फ्लोर की बात करें तो इसमें क्या होता है कि सदन के किसी भी सदस्य के द्वारा वह जिस दल से चुनकर आया हो उसका त्याग कर दूसरे दल में शामिल हो जाए तो यह पक्ष त्याग कहलाता है। जबकि अंतर्प्रदन यानी कि इंटरपलेशन की बात करें तो ये क्या होता है कि किसी भी सरकारी अधिकारी से किसी नीति या कार्य के विवरण की मांग के लिए जो संसदीय प्रक्रिया होती है वह अंतर्प्रदन कहलाता है। जबकि बैठ जाना या फिर एल्डिंग द फ्लोर ये किसी भी सदस्य को बोलने से रोककर अन्य को बोलने के लिए जो कहा जाता है उसे बैठ जाना कहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बारह की बात कर लें तो क्वेश्चन नंबर बारह है कि शून्यकाल संसदीय व्यवस्था को किस देश की देन है? तो इसका सही विकल्प भारत है, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये नवाचार है जो सभी देशों में यानी कि संसदीय व्यवस्था को भारत की देन है। ठीक है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर तेरह है कि लोकसभा में शून्यकाल की अवधि अधिक से अधिक कितनी हो सकती है? तीस मिनट, एक घंटा, अनिश्चित काल के लिए या फिर दो घंटा। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा बी, एक घंटा। क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ चलें तो क्वेश्चन नंबर चौदह है कि संसद में शून्यकाल का समय है सुबह नौ से दस बजे तक, सुबह दस से ग्यारह बजे तक और सुबह ग्यारह से दोपहर बारह बजे तक, और डी विकल्प है कि दोपहर बारह से अपराह्न एक बजे तक। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी, दोपहर बारह से अपराह्न एक बजे तक, है ना। और शून्यकाल की थोड़ी सी और बात कर लें तो ये नाम 1960 और 1970 की दशक में समाचार पत्रों में दिया जाने लगा। और इसमें होता क्या था कि पहले बिना पूर्व सूचना के और पीठासीन अधिकारी की अनुमति न देने पर भी कुछ सदस्यों के द्वारा मामला उठाने की प्रथा भारत में विकसित हुई और इसे शून्यकाल का नाम दे दिया गया। ठीक है, और ये भारत की देन है, यानी कि संसदीय प्रक्रिया का नवाचार है शून्यकाल। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात कर लें कि राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है। चार विकल्प हैं A B C D. A में है कि वह दिन जब संसद में कोई कार्य नहीं होता, बी निलंबित प्रस्ताव, सी स्थगन काल और डी प्रश्न उत्तर सत्र। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा डी, प्रश्न उत्तर सत्र। इसमें क्या है, जब प्रश्न काल के बाद का जो समय होता है एक्चुअली में वही शून्यकाल होता है, उसका समय बारह से एक है, है ना। और इस समय होता क्या है कि संसद का कोई भी सदस्य जो है अत्यंत महत्वपूर्ण विषयों से संबंधित प्रश्न जो है ये मंत्रियों से पूछ सकते हैं और उनसे उत्तर देने के लिए बोले। शून्यकाल का ये विशेषता है। तो ये था सेट सात और सेट आठ जल्द लेकर आ रहे हैं। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।